और आज हम इस धामपूर वाइड क्रिस्टल शुगर कर्यू करेंगे जो की धामपूर प्रांड की है यह अमेजन में आपको 229 रुपय में मिलती है और अगर आप किसी कार्ड का कोई डिसकाउंट चल रहा है तो उसमें आपको 10% 5% और 15% जैसा डिसकाउंट होता है उस अवलेबल रहती है धामपूर की शुगर से अच्छी कॉल्टी के शुगर आपको जस्ट लेनी है तो आपको ममाना शुगर है जो की इससे थोड़े सी अच्छी कॉल्टी होती मिठास में और दाने में तो आप उसको ले सकते हैं और आप इसको देख देख सकते हैं यह आप और दूसरी शुगर बनती है अपी गन्य से तो यह जो शुगर है यह गन्य से बनी है और इसकी ज़ो फैक्टरीज हैं वो वुष्चन यूपी में है जो कि गन्य की खेती का एक बहुत बड़ा वहां पे अक्रीकलचर का एक शेक्टर है तो आप देख सकते हैं यह डबल टिफ कि दिन क्लिशे मैंने इसको जनवरी में ही लास्ट जनवरी में और किया था तो यह जनवरी की ही पैकिंग है लगबग आपको एक महीने पुरान ही शुगर मिलेगी और आपको यह छे महीने के अंदर इनको इसको कंज्यूम कर लेना है कि यह मेंड इंडिया प्रोड़क्ट है सब दिखा हुआ है चीजें और इसकी फैक्टरी जो है वह मुझफवन नगर में है और इनका एफ एससे आई का लैसे संबर भी है और साथ में यह और भी प्रोड़क्ट बनाते हैं शुगर क्यास पासे ऐसे बूरा शुगर हो गई ब् आप चाय कॉफी में यूज़ कर सकते हैं यूज़ लगबग एक रुपए का या दूर रुपए के पर आते हैं लेकिन यह आपको 100-200 के पीस के इसाफ से मिलते हैं एक और चीज़ है पांच किलो की जो शुगर होती है वो नामनी सस्ती होती है अगर आप पर केज़े के साफ सरतारी 50 रुपए के करीब होते हैं हम क्रिस्टल की बात कर लेते हैं हम दूर सही दिख रहा है इसके क्रिस्टल बढ़े हैं और मैं यह शुगर लगबग 5 साल से यूज़ कर रहा हूं तो इसकी मिठास में कोई दिक्कत नहीं है पैकिंग इनकी अप टू मार्क है सॉलिट प 40 रुपए की मिल रही है तो यह लगबग 40-42 रुपए की मिलेगी पर केजिव के साथ से लेकिन आप जब आप थोग पिलेंगे तब 5 किलो के अगर एक किलो का लेते हैं तो यही मार्जीन लगबग 40 परसं तक बढ़ जाता है तो यह मेरा आज रिवीव था धामपुर शुर आपने किसी मंत में लिया है तो यह लगबग पर एक मंत पुरानी शुगर आपको अमेजन में अवलेबल रहती हैं मेजन बेंट्री में और अगर आप बल्क में 3-4 महिने के लिए मंगा रहे हैं तो इसको आप मंगा सकते हैं तो यह था मेरा आज का वीडियो ऐसे ही